नमस्कार, News 24 के खास शो मंथन 2024 में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर और हमारे इस सेशन में हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं केंद्रीय राज्य मंत्री S P Singh Baghel ji. Baghel ji, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार। नमस्कार, thank you.
S P Singh Baghel ji की वैसे तो कई पहचान है, लेकिन अभी खासकर यूपी में ये बीजेपी के सबसे बड़े चुनावी योद्धा हैं। पिछले 10 सालों का इतिहास देखें तो बीजेपी ने इन्होंने 10 सालों में 5 बार चुनाव लड़ा दिया है। केंद्र सरकार में अभी ये स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हैं और अभी जो पहली लिस्ट आई है बीजेपी की, इसमें इनका टिकट कंफर्म हो गया है। तो इनके साथ सवाल जवाब का सिलसिला सेशन में शुरू करेंगे। बघेल जी, वैसे तो राजनीति की हम बात करेंगे, उस पर भी सवाल होंगे, लेकिन शुरुआत थोड़ा व्यक्तिगत से और आपके पूरे करियर पे बात कर लेते हैं। कहां आपने अपने करियर की शुरुआत पुलिस सब इंस्पेक्टर से की, फिर आप प्रोफेसर बने, फिर समाजवादी पार्टी और बीएसपी से होते हुए नेता बने और आज आपकी एक पहचान है बीजेपी की सबसे बड़ी योद्धा। जैसे मैंने कहा कि आप 10 साल में 5 बार बीजेपी ने आपको चुनाव लड़वा दिया। और दूसरी पहचान है जो मुलायम परिवार है उसके सबसे बड़े राजनीतिक प्रतिद्वंदी कहें या दुश्मन कहें, जब भी चुनाव होता है आप सामने आ जाते हैं। तो जिंदगी और ये राजनीति किस मोड़ पे ले आई है, आज 2024 में आप किस तरह से देख रहे हैं इस करियर को?
नहीं, शुरुआत मैं एमएससी करके पुलिस में गया था, पर मैंने लॉ पीएचडी की और एक बाद में एक एमएसटी भी की। तो मेरा उच्च शिक्षा सेवा आयोग जो हायर एजुकेशन सर्विस कमीशन है इलाहाबाद, वहाँ से लेक्चरर के लिए सिलेक्शन हो गया। तो आगरा कॉलेज आगरा मुझे मिल गया, तो मैंने पुलिस की नौकरी छोड़ दी और ट्रेनिंग लगा के लगभग पौने दस साल की थी। <coughs> आगरा कॉलेज आगरा उत्तर भारत का सबसे बड़ा कॉलेज है जो 1823 में स्थापित हुआ था, जिसमें इस समय उसमें 18,000 बच्चे पढ़ रहे हैं।
जी।
तो उस कॉलेज का अपना एक स्टैंडर्ड था। दूसरा, छात्र राजनीति चूंकि मैंने की है, पुलिस में रह के इस्तीफा दे के ही राजनीति करनी पड़ेगी। ये हमारे जो विश्वविद्यालय हैं या डिग्री कॉलेज है, इसमें आप छुट्टी लेकर के भी चुनाव लड़ सकते हैं। तो एक ये कारण रहा। दूसरा, मैं मुलायम सिंह जी का चीफ सिक्योरिटी अफसर भी रहा हूँ, तो राजनीति को थोड़े नज़दीक से देखा और लगा कि यदि एमपी होता था उस ज़माने में सेरिमोनियल होता था, वो कभी कभी 26 जनवरी 15 अगस्त वगैरह को निकलता था।
जी।
मेरी पुलिस की 10 साल की नौकरी में शायद ही किसी सांसद ने कभी फ़ोन किया हो या चिट्ठी लिखी हो। विधायक लोग आते थे, थाने भी आते थे, फ़ोन भी करते थे। तो मुझे लगा कि मैं ये लोकसभा के चुनाव लड़ता हूँ और चूँकि अगर मैं मेहनत करूँ जितनी पुलिस में 18 घंटे करनी पड़ती है और 100% ईमानदारी रखी जाए तो सफलता जल्दी मिलेगी। मुझे दर्शकों को बताते हुए खुशी हो रही है कि मैं पुलिस नौकरी छोड़ने के पाँच साल एक महीने के अंदर जलेसर लोकसभा से एमपी हुआ, फिर दोबारा हुआ, फिर तिबारा हुआ, फिर परसीमन में मेरी लोकसभा समाप्त कर दी गई। तो राज्यसभा में गया, फिर एक टूंडला विधानसभा है जिस जो काफ़ी कठिन है, बीजेपी सोलह बार हारी थी वहाँ, तो वहाँ टिकट दिया गया तो छप्पन हज़ार से जीत गया, यूपी में कैबिनेट मंत्री बना दिया। फिर सपा बसपा गठबंधन होते ही आगरा वापस लाया गया, जीत गया, मिनिस्टर बनाया लॉ एंड जस्टिस, और फिर करहल विधानसभा से चुनाव लड़ाया। तो ये बात सच है, पता नहीं आपने कहाँ से पता किया, चौदह लोकसभा, पांच चुनाव लड़ाना अलग बात है, पांच कठिन सीटें।
हाँ।
चौदह लोकसभा श्री अक्षय यादव के सामने फिरोजाबाद, फिर सत्रह Tundla, I am the second MLA BJP का, तो वो सत्रह टूंडला विधानसभा, फिर उन्नीस आगरा लोकसभा, सपा बसपा गठबंधन होते ही वो उसमें बीएसपी का बहुत वोट है और मुस्लिम लोग बहुत हैं, तो मैं लड़ा। फिर बाईस में करहल अखिलेश ने तो चार सौ तीन सीटों में छांटी, तो मुझे एक अच्छे कार्यकर्ता के रूप में छांट करके वहाँ भेजा गया। तो हार जीत जो भी हो, लेकिन जिस अखिलेश यादव ने कहा था वो एक भी बार नहीं आएंगे, तो मैंने कहा था हफ्ते भर में ना आए तो मेरा नाम बदल देना, एक बहुत कॉन्फिडेंस की बात थी। तो वो पाँचवें दिन आ गए। मैं होता तो एक बार कह देता तो फिर आता नहीं। फिर उन्होंने दूसरा कहा था मेरे घर का कोई भी आदमी वोट नहीं मांगेगा, तो मैंने कहा था घर का कोई आदमी छूटेगा ही नहीं।
जी।
और मुझे ये बताते हुए हर्ष हो रहा है कि इस एक सेकंड के सौवें हिस्से में भी कोई करहल छोड़ के नहीं गया। बीस दिन तक श्रीमती डिम्पल यादव, श्री अक्षय यादव, श्री धर्मेंद्र यादव, श्री रामगोपाल यादव, श्री तेज प्रताप यादव।
तो और ये ये बड़ा विषय रहा था, अखिलेश यादव के सामने आप लड़े थे, लेकिन।